आज मैं आपके साथ दो ऐसे खास स्टेप शेयर कर रही हूँ जिन्हें फॉलो करने से आपके फेस पर पार्लर के महंगे facial से भी बहुत ही अच्छा निखार आ जाएगा। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, अपने फेस को क्लीन करना होगा, फेस की क्लींजिंग करनी होगी। तो इसके लिए आप क्या करें, या तो आप स्टीम ले लें या फिर आप मेरी तरह गर्म पानी करके उसमें कॉटन का कपड़ा भिगोकर उसे निचोड़ लें और इस तरीके से अपने फेस को आप स्टीम दें। इससे क्या होगा, आपके सारे पोर्स ओपन हो जाएंगे, पोर्स में जमा गंदगी निकल जाएगी। इस तरह आपका फेस बहुत ही साफ़ हो जाएगा, जमा गंदगी निकल जाएगी। आपको बार-बार कॉटन के कपड़े को गर्म पानी में डिप करना है और इस तरीके से निचोड़ कर अपने फेस को बहुत ही अच्छे से साफ़ कर लेना है। इस प्रोसेस को आपको लगभग ढाई से तीन मिनट के लिए करना है। हम सभी लोग ज़्यादातर पार्लर में जाकर महंगे महंगे ब्लीच facial करवाते हैं, जिसमें काफ़ी पैसा और समय बर्बाद होता है। अब आप घर पर ही आसानी से बिना खर्च के ये facial कर सकते हैं, जिससे बहुत ही अच्छा निखार आपके फेस पर आएगा। अब आपको करनी है स्क्रबिंग। तो इसके लिए आपको लेना है आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर के इस्तेमाल से स्किन पर जो भी ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स और डेड सेल्स होते हैं वो इजीली रिमूव हो जाते हैं। कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल करने से स्किन बहुत ही क्लियर क्लीन रहती है और स्किन में कसावट आती है। कॉफ़ी पाउडर के इस्तेमाल से स्किन पर जो दाग धब्बे होते हैं वो भी रिमूव हो जाते हैं और स्किन बहुत ही साफ़ लगने लगती है। अब आपको इसमें जो सेकंड इंग्रेडिएंट ऐड करना है वो है बूरा। तो मैंने एक चम्मच बूरा लिया है। अगर आपके पास बूरा ना हो तो आप चीनी को मिक्सी के जार में डालकर पीसकर उसे हल्का सा बारीक करके वो ले सकते हैं। बस ध्यान रखें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना, हल्का सा दरदरापन उसमें रहना चाहिए। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच बूरा डाल दिया है। इसके इस्तेमाल से स्किन बहुत ही साफ़ हो जाती है और स्किन पर जमा गंदगी निकल जाती है, पोर्स भी क्लीन हो जाते हैं। अब आपको इसमें डाल देना है एक चम्मच बेसन। बेसन के बारे में तो आप सभी जानते हैं कि ये हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे से साफ़ करता है, कलर को फेयर बनाता है, स्किन को लाइटन टाइटन ब्राइटन बनाता है, स्किन में कसावट लाता है और सारे दाग धब्बों को रिमूव कर देता है। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच बेसन इसमें डाल दिया है। अब आपको जो मेन इंग्रेडिएंट लेना है वो है दूध। तो यहाँ पर आपको कच्चे दूध का इस्तेमाल करना है, रॉ मिल्क लेना है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो दूध हम इसमें डाल देंगे और दूध डालने के बाद आपको इन सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। दूध के इस्तेमाल से स्किन बहुत ही ज़्यादा फेयर हो जाती है, स्किन पर एक बहुत अच्छी चमक आती है, स्किन हाइड्रेट रहती है और जो ड्राइनेस की प्रॉब्लम है वो भी रिमूव हो जाती है। दूध में लैक्टिक एसिड पाया जाता है जो आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। हमने सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अगर आपको ये थोड़ा गाढ़ा लगे तो आप इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड कर सकते हैं। अगर ये थोड़ा पतला हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन डालकर इसको एडजस्ट कर लें। तो यहाँ पर ये एकदम परफेक्ट है। अब आपको इसे अपनी स्किन पर लगाना कैसे है वो मैं आपको यहाँ बताने वाली हूँ।
हर चीज़ को लगाने का एक तरीका होता है और वो तरीका अगर हमें पता हो तो हमें बेस्ट रिज़ल्ट मिल सकता है। तो यहाँ पर देखिए, आपको इसे इस तरीके से लगाना है। इसे अपने फेस पर, नेक पर हम अच्छी तरह ऐसे लगाएंगे, बहुत ही अच्छे से लगा लेंगे। अभी आपको कोई मसाज नहीं करनी है, कुछ भी नहीं करना है, बस इस तरीके से लगाना है और इसे पाँच मिनट के लिए आपको अपने फेस पर ऐसे ही छोड़ देना है। और जब आप इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ेंगे तो ये आपकी स्किन पर हल्का सा सूख जाएगा। फिर आपको क्या करना होगा, अपने हाथ को आप गुलाब जल से गीला कर लें और फिर हल्के हाथों से रब करते हुए इसे आप ऐसे निकालेंगे। ये देखिए, इस तरीके से आपको इसे हल्के हाथों से रब करना है। इससे क्या होगा, आपके पोर्स क्लीन हो जाएंगे, black heads, white heads, dead cells निकल जाएंगे। बहुत ही अच्छा स्क्रब आपकी स्किन पर होगा। तो इस तरीके से आपको दो तीन बार हल्का हल्का गुलाब जल अपने हाथों में लेना है और इस तरीके से इसे रब करना है। इससे बहुत ही अच्छे से स्क्रबिंग होगी।
इस तरह लगभग दो मिनट तक आपको अपनी स्किन पर स्क्रब करना है। इससे आपकी स्किन बहुत ही ब्राइट हो जाएगी और स्किन से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम से आपको छुटकारा मिलेगा। अब इसके बाद आप अपने फेस को धोकर साफ़ कर लें। ये देखिए मेरी स्किन कितनी साफ़ हो चुकी है। अब चलते हैं अगले स्टेप की ओर, जो है फेस मसाज। तो इसके लिए आपको चाहिए आलू। ये मैंने कच्चा आलू लिया है और आलू को आपको छील लेना है। आलू के बारे में आप सभी जानते हैं कि आलू हमारी स्किन के लिए कितना अच्छा है। इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। आलू के इस्तेमाल से jhuriyan झाइयाँ आसानी से रिमूव हो जाती हैं। आलू में स्टार्च होता है जो स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। दाग धब्बे उससे दूर हो जाते हैं, स्किन पर बहुत ही अच्छा निखार आ जाता है। तो यहाँ पर जो आलू है उसे आपको इस तरीके से घिस लेना है। तो मैं यहाँ आधे आलू का इस्तेमाल करूँगी, आधा आलू ही काफ़ी होगा। तो ये मैंने आधा आलू घिस लिया है और हमें ये जो आलू है ना, इसका रस निकालना है। तो इस आलू को हाथों में लेकर दबाकर या फिर इसे छलनी में डालकर आप इसका रस निकाल सकते हैं। तो लगभग डेढ़ चम्मच के करीब रस हमें यहाँ पर चाहिए। तो ये मैंने आलू का रस निकाल लिया है। आलू के रस के इस्तेमाल से स्किन बहुत ही साफ़ हो जाती है। अगर आप रेगुलर आलू के रस का इस्तेमाल अपनी स्किन के लिए करते हैं तो स्किन पर जिद्दी से जिद्दी झाइयों से आपको छुटकारा मिल जाता है। अब आपको इसमें डालना है आधा चम्मच एलोवेरा जेल। ये मैंने रेडीमेड एलोवेरा जेल लिया है, अगर आपके पास फ्रेश है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एलोवेरा जेल के इस्तेमाल से स्किन बहुत ही ज़्यादा शाइनी हो जाती है, ग्लोइंग हो जाती है, एजिंग की प्रॉब्लम से छुटकारा मिलता है। एक चौथाई चम्मच आप इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर में antibacterial, anti fungal properties होती हैं। ये स्किन से कील मुहासे, Acne की प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाता है और दाग धब्बों को ख़त्म करके स्किन को बहुत ही ज़्यादा फेयर और स्पॉटलेस बना देता है। तीनों ही चीज़ों को आपको बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है।
इस फेस क्रीम से जब आप अपने फेस पर मसाज करेंगे तो आपके फेस पर एक अमेजिंग निखार आपको देखने को मिलेगा। फेस इतना ज़्यादा चमकदार और इतना ब्राइट हो जाएगा कि सब पूछेंगे आपने कौन सा facial करवाया है। बहुत ही आसानी से इस facial को आप सस्ते में घर पर ही कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये फेस क्रीम तैयार हो चुकी है। अब आपको क्या करना है, इस क्रीम को लेकर इस तरीके से अपने फेस पर आपको मसाज करनी है। हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में आपको 10 से 12 मिनट तक इस तरीके से मसाज करनी है। जब आप इस तरह मसाज करेंगे तो आपका ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होगा, स्किन में बहुत ही अच्छी चमक आएगी, jhuriyan झाइयाँ रिमूव हो जाएंगी, स्किन लाइटिन टाइटिन ब्राइटिन हो जाएगी और फेस पर एक बहुत ही अच्छी चमक आएगी। ऐसा अद्भुत निखार आएगा कि सब देखते रह जाएंगे। तो आपको इस तरह हल्के हाथों से मसाज करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो मैंने यहाँ पर 10-12 मिनट तक बहुत ही अच्छी तरीके से मसाज की है। पूरी क्रीम स्किन में समा चुकी है। और इसके बाद आप क्या करेंगे, थोड़ी सी क्रीम इस तरीके से लगाकर ऐसे इसे 10 मिनट के लिए फेस पर ऐसे ही छोड़ेंगे और फिर आप नॉर्मल वाटर से धोकर फेस को साफ़ कर लेंगे। तो आप इसी तरह ये दोनों स्टेप फॉलो करके अपनी स्किन को बहुत ही ज़्यादा शाइनी, ग्लोइंग और फेयर बना सकते हैं। अगर आपको ये facial पसंद आया तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।